नमस्कार दोस्तों, उत्तर प्रदेश के बहराइच में दो दिनों तक जो दंगा, जो हिंसा, जो फसाद हुई है, उसको लेकर अब बहुत ही अहम जानकारी सामने आ रही है। कहा जा रहा है कि जिस शख्स को गोली लगी है वो किसने चलाई है, इस पर पुलिस का बहुत बड़ा खुलासा हुआ है। इस वीडियो में आपको तमाम जानकारी दूंगी और बहुत ही अहम अहम बातें भी बताऊंगी जो इस वक्त कई लोगों के दिमाग में चल रहा है और वो ये साझा कर रहे हैं कि आखिर इस तरीके का दंगा फसाद भाजपा शासित राज्यों में लगातार क्यों बढ़ रहा है, क्यों भाजपा शासित राज्यों में ऐसी तस्वीरें देखने सुनने को मिल रहा है। सबसे पहले मणिपुर की देख लीजिए हालत क्या है, एक साल से ज्यादा हो चुका है यहाँ पर हिंसा थमने का नाम नहीं ले रहा है। छत्तीसगढ़ में भी कुछ ऐसे ही हिंसात्मक घटनाएं देखने सुनने को मिल रही है। अब उत्तर प्रदेश में भी कुछ ऐसी ही तस्वीर नजर आ रही है। खास बात यह है दोस्तों कि आज उत्तर प्रदेश के उपचुनाव को लेकर चुनाव आयोग की तरफ से तारीखों का घोषणा होने वाला है। उत्तर प्रदेश के जो उपचुनाव है उनको लेकर और साथ में महाराष्ट्र, झारखंड के चुनाव को लेकर भी आज चुनाव आयोग अनाउंसमेंट करेगा। लेकिन उससे पहले, जी हाँ, चुनाव से ठीक एक दिन पहले, यानी कि चुनावी तारीख से ठीक एक दिन पहले दोस्तों, खबर आ रही है कि उत्तर प्रदेश में जबरदस्त तरीके का हिंसा हो रहा है। हिंसात्मक घटना इतनी ज्यादा कि बड़े-बड़े ऑफिसर को उतरना पड़ा सड़कों पर, बड़े-बड़े ऑफिसर सड़कों पर उतरकर मोर्चा संभाले हुए हैं। इंटरनेट तक बंद कर दिया गया। इतना ज्यादा दंगाई और बलवाइयों ने बलवा मचाया है। और सबसे बड़ी बात, किन-किन दुकानों को चुन-चुन कर जलाया गया, आग के हवाले किया गया और नाम और आधार कार्ड देखकर भी जो हुआ है वो तमाम चीज़ें आपको एक-एक करके बताऊंगी, आपको खुद समझ में आ जाएगा कि क्या हुआ और किस तरीके से हुआ। चुनाव से ठीक पहले ऐसी घटनाओं को लेकर क्या कहा जाए, क्या नाम दिया जाए। वैसे तो इसे सांप्रदायिक हिंसा का नाम दिया जा रहा है, लेकिन सांप्रदायिक हिंसा में जो बड़ा स्टेटमेंट पुलिस का है उसको सुनकर आप खुद शॉक्ड हो जाएंगे कि आखिर बलवाई बलवा कैसे मचा रहे हैं। देखिए, एक वीडियो है एएनआई की, शेयर की जा रही है हर तरफ। एएनआई की वीडियो है तो मैं आपको सुन, सुना नहीं सकती, लेकिन बता ज़रूर सकती हूँ और बताऊंगी कि क्या कुछ पुलिस अफसर का बयान है और किसकी गोली से कौन मरा है।
गौर से सुनिएगा दोस्तों, सोशल मीडिया पर एक यूज़र कुछ इसी तरीके से लिख रहे हैं कि गौर से सुनिएगा। पुलिस का कहना है कि मुस्लिम क्षेत्र से मस्जिद के सामने जुलूस निकल रहा था, जिसमें दोनों पक्ष में किसी बात को लेकर आपस में बहस हो गई, जिसके बाद एक पक्ष ने उत्पात मचाना जो है वो शुरू कर दिया, उत्पात जो है वो मचाने लगे, जिसके बाद एक व्यक्ति को हिंदू पक्ष की तरफ से गोली लगी। जी हाँ, जिसके बाद एक व्यक्ति को हिंदू पक्ष की तरफ से गोली लगी और उसके बाद उसकी मृत्यु हो गई। पॉइंट इज नोटेड. किसके पक्ष की तरफ से गोली लगी? अभी सोशल मीडिया पर मैं बहुत सारे पोस्ट देख रही थी जहां पर कहा जा रहा था बदला लूंगा, और उनके पोस्ट पर जब मैं जाकर चेक कर रही हूं दोस्तों, तो वो मस्जिद तोड़ने, मस्जिद को गिराने, अवैध बताने का ही पूरा मामला चला रहे हैं। पूरी ट्वीट उनकी वैसे ही भरी पड़ी है। और अब कहा जा रहा है कि गणेश मिश्रा की जो हत्या हुई है उसका वो बदला लेंगे। पता नहीं किससे बदला लिया जाएगा ये तो मुझे नहीं पता, लेकिन पुलिस प्रशासन कह रहा है कि जिस व्यक्ति की हत्या हुई है, गोली लगी है, वो हिंदू पक्ष की तरफ से गोली लगी है। जी हाँ, जिसके बाद एक व्यक्ति को हिंदू पक्ष की तरफ से गोली लगी और उसकी मृत्यु हो जाती है। ये पुलिस प्रशासन का बहराइच में जो मोर्चा संभाले हुए हैं उनका बयान सामने आया है। आगे देखिए, और भी कई वीडियो आ रहे हैं जहां पर मस्जिद के आगे गंदी गंदी भद्दी भद्दी गालियां डीजे में बजाकर नाचा गाया जा रहा है, नारा लगाया जा रहा है। एक और यूजर लिखते हैं कि ये वीडियो यूपी के बाराबंकी का है। अब आप बताओ कि धार्मिक शोभा यात्रा के नाम पर मस्जिद के सामने रुकना, घंटे भर तक आपत्तिजनक और भड़काऊ नारे के साथ नाचना, फिर मस्जिद के ऊपर रंग गुलाल फेंकना, इसको आप क्या समझते हैं? कैसे इसको जस्टिफाई करेंगे? क्या ये सीधे तौर पर उत्तेजित करने वाली चीज़ें हैं? नहीं है। धर्म के मामले में तो कहा जाता है कि आप धार्मिक चीज़ों को भगवान को खुश करने के लिए करते हैं, मगर आज के समय में सत्ता के संरक्षण में कुछ लोगों ने मस्जिद के सामने जाकर नाचने को ही धर्म समझ रखा है। धार्मिक तौर पर भारत बेहद सेंसिटिव है, चाहे वो किसी भी धर्म से संबंधित हो। ऐसे में अगर इस तरीके से उत्तेजित नारे लगाए जाएंगे तो सांप्रदायिक तनाव की स्थिति पैदा होनी लाजिम है। अब आगे मैं और भी आपको बहुत सारे सोशल मीडिया पर जो खबरें हैं उसको दिखाना चाहूँगी। Samajwadi party media IT cell ने भी इस पूरी खबर को लेकर, जी हाँ, इस पूरी खबर को लेकर कई सारे सवाल दाग दिए हैं योगी शासन पर, मोदी शासन पर।
समाजवादी पार्टी मीडिया सेल लिखता है कि बहराइच की पुलिस कप्तान खुद कह रही है कि हिंदू जुलूस मुस्लिम एरिया से गुजर रहा था। सवाल यह है कि हिंदू जुलूस जबरन मुस्लिम एरिया से क्यों गुजर रहा था? सवाल यह है कि जुलूस में आपत्तिजनक नारे क्यों लगाए जा रहे थे, पुलिस कहाँ थी? सवाल यह है कि गोपाल मिश्रा दूसरे के घर पर चढ़कर घुसकर झंडा बदल रहा था, तब पुलिस कहाँ थी? सवाल यह है कि सीएम योगी की मंशा क्या है? पुलिस प्रशासन की कार्यशैली संदिग्धता प्रकट करती है। कहीं ऐसा तो नहीं उपचुनाव देखकर यूपी में माहौल को हिंदू मुसलमान दंगा फसाद में झोंक कर सीएम योगी अपने लिए चुनाव जीतने का कोई अवसर खोज रहे हैं और इस अवसर का शिकार कुछ चंदन गुप्ता बनता है तो कभी राम गोपाल राम गोपाल मिश्रा जो है वो बनता है। देखिए, बहराइच की कप्तान जो है वो खुद इस तरीके की बात कर रही है कि कैसे इस पक्ष की तरफ से, किस पक्ष की तरफ से गोली लगा। वहीं दूसरी ओर दोस्तों, समाजवादी पार्टी के एमपी जावेद अली खान वो देखिए बहराइच की कुछ तस्वीरें शेयर करते हुए लिख रहे हैं कि बहराइच आगजनी की तस्वीर गौर से देखकर समझिए कि दुकानों पर नाम या पहचान उजागर करने की जोर क्यों है, क्योंकि जिन दुकानों को बहराइच में आग लगाया गया है, आग के हवाले किया गया है दोस्तों, चाहे वो हॉस्पिटल हो वो मुसलमान का था, या फिर गाड़ी का जो शोरूम था वो भी अंसारी हैंडलूम एंड करके कोई सेंटर था दोस्तों, जहां पर गाड़ी वाड़ियों को फूका गया, जलाया गया है। वो सिर्फ और सिर्फ नाम देखकर टारगेट करके घरों को और दुकानों को जलाया गया है। ऐसा सवाल उठाया जा रहा है कि क्यों बार-बार दुकान के मालिकों का नाम उजागर करने, स्टाफ का नाम उजागर करने के लिए योगी सरकार तत्परित रहती है, उतावली रहती है। आईपी सिंह समाजवादी पार्टी के नेता, उन्होंने वीडियो शेयर करते हुए लिखा कि उत्तर प्रदेश बटेंगे तो कटेंगे कि हिंसा का भेंट चढ़ गया है। जिस प्रदेश के मुख्यमंत्री ऐसा बयान देंगे उस राज्य को भगवान भी नहीं बचा सकता है। ऐसी ही भाषा हमारे प्रधानमंत्री जी भी बोलने लगे हैं। भारत को सीरिया और इराक बनाना चाहते हैं हुक्मरान। हर सीएम अपने राज्य में सुख और शांति से अपील करता है कि भाई सुख और शांति से आप लोग रहें, लेकिन यहाँ बटेंगे, कटेंगे, फटेंगे, मिटेंगे, लड़ेंगे, यही सब अपील किया जाता है। एक और यूज़र है, उन्होंने बहुत ही सवाल उठाए हैं शानदार तरीके से। वो लिखते हैं कि पूरे भारत में मुस्लिमों की तरफ से मैं बोल रहा हूँ, मर्डर को कोई मुस्लिम जस्टिफाई नहीं कर रहा है, लेकिन धार्मिक यात्रा के नाम पर मस्जिद के सामने नफरती गाने बजाकर मुस्लिमों के घर के अंदर घुसकर उनके छत पर पहुंचना, हरा झंडा को उखाड़कर भगवा झंडा लगाना, जय श्री राम के नारे लगाना, उसी मुस्लिम के घर से जो है नारे लगा लगा कर चीखना, चिल्लाना गलत है, गलत है, गलत है, बिल्कुल गलत है। आप अगर इस लड़के की गलती नहीं समझ पा रहे हैं तो ऐसा काम को सही ठहरा रहे हैं तो आप सभी उस लड़के की तरह मानसिकता जो है आपकी वो हो चुकी है। शब्दों का इस्तेमाल मैं ऐसे नहीं करना चाहूँगी किसी भी, मतलब जो अब है नहीं उस दुनिया में तो उसके बारे में क्या बात करना। आपका दिमाग कोई कंट्रोल कर रहा है, आप तो मात्र एक खिलौने हैं। आपको आप धर्म के नाम पर अंधे बहरे गूंगे बनाए जा रहे हैं। ना आपको सच दिख रहा है और ना आप सच सुन सकते हैं, ना सच बोल सकते हैं। तो इस तरीके की तमाम सवाल जो है बहराइच दंगे को लेकर किया जा रहा है। देखिए एक और, जी हाँ, एक और यूज़र हैं, वो तमाम तस्वीरें शेयर करते हुए लिख रहे हैं कि देखिए नाजिस अपना कोई भी धार्मिक त्यौहार, यात्रा इस्लाम और मुसलमानों के ख़िलाफ़ जहर उगले बिना सेलिब्रेट नहीं करते। हर मुसलमान यही होता है, मुसलमानों के घर, दुकान, मस्जिद आदि पर हमला करते हैं, ला एतबार। क्योंकि जो तस्वीरें आई हैं दोस्तों बहराइच से, उसमें आप देखेंगे तो किन कैसे हमला हुआ है, किस तरीके की जो तस्वीर दिखाई दे रही है चीज़ें, वो साफ-साफ यही दर्शाता है कि नाम देख देख करके जिनके नाम उर्दू वाले थे उन लोगों को टारगेट किया गया है, उन लोगों को टारगेट किया गया है, उन लोगों को निशाना बनाया गया है। आप साफ तौर पर इन खबरों को देख सकते हैं कि ये सारी चीज़ें बहराइच को लेकर दिखाई और सुनाई दे रही है। लेकिन पुलिस प्रशासन कहाँ थी, कौन कहाँ था, किसी का कुछ नहीं पता। अब yogiadityanath जो हैं वो आ रहे हैं उस परिवार से मिलने जिस परिवार ने अपने लड़के को खोया। जो लड़का छत पर चढ़कर झंडा हटा रहा था और झंडा भगवा लहरा रहा था, जय श्री राम का नारा लगा रहा था, और उसके बाद जो गोली लगी, गोली लगने के बाद ये बवाल और ज़्यादा बढ़ गया, इस कदर बढ़ गया कि आपके सामने है दुकान मकानों को जलाया गया टारगेट करके। लोग हाथ जोड़ जोड़ कर विनती कर रहे थे। एनडीटीवी की कल रिपोर्ट पढ़ रही थी दोस्तों, मैंने बताया भी कि वो पुलिस प्रशासन से गुहार लगा रहे, लेकिन पुलिस प्रशासन कुछ सुन नहीं रही है। वो कहाँ जाएंगे, उनकी जान खतरे में है। दोस्तों इस पूरे रिपोर्ट को लेकर आप क्या सोचते हैं, आपकी क्या प्रतिक्रिया हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। साथ ही साथ चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। धन्यवाद दोस्तों।